एक गाउं था, जहाँ दो दोस रहते थे, वे दोनों हमेशा गैर कानूनी काम ही करते थे, क्योंकि उस काम में उन्हें बहुत ज़्यादा मुनाफ़ा होता था, एक दिन शेहर से बहुत बड़ा व्यापारी उनसे मिलने आता है। एक बार काम हाथ में ले लिए तो फिर पीछे नहीं हट पाओगे। अरे सेट जी, आज तक हम किसी काम से पीछे हटे हैं क्या, आप बताईए क्या काम है, जो भी काम होगा हम दोनों उसे कर देंगे। मेरे पास विदेश से एक काम आया है, उन्हें पांच लीटर कोवरा सांप के जहर की जरूरत है, मू मांगे पैसे मिलेंगे, बताओ, कर पाओगे ये काम। अरे सेट जी, आप सठिया तो नहीं गए, ये कैसी बात कर रहे हो, आपको पता भी है, एक सांप से केवल कुछ बूंद जहरी ही मिलता है, तो पांच लीटर सांप का जहर कहां से लाएंगे, इसके लिए तो बहुत सारे सांपों की जरूरत होगी, ये काम तो नामुम्किन लगता है सेट जी, अरे मुन्ना, तुने सुना, मू मांगे पैसे मिलेंगे, अरे बेवकूफ, अगर हमने ये काम कर दिखाया, तो हम जिंदगी भर आराम से बैठ कर खाएंगे, जगीरा भाई, मुझे लगता है, तुम भी सेट की तरह सठिया गए हो, जो बहकी बहकी बात तुम्हारी अम्मा, भाई सांपों का जहर निकालना कोई आसान काम नहीं है, ये जहर निकालना हमारे बस की बात नहीं है, मुन्ना तुम जहर निकालने की चिंता मत करो, जहर निकालने का काम मैं खुद करवा लूगा, तुम बस सांपों को पकड़ने का काम कर दो, बाकी की जिम्मेदारी मेरी ठीक है सेट जी हमें मनजूर है लेकिन पांच लीटर जहर इकठा करने के लिए कितने सांपों की जरूरत पड़ेगी भाई कम से कम पांच सो सांपों की जरूरत पड़ेगी ठीक है सेट जी आप हमें एक हफ़ते का समय दे दीजे हम पांच सो सांप इकठा साथ आऊंगा फिर इतना बोल कर व्यापारी वहां से चला जाता है जगीरा भाई मुझे लगता है हमने ये काम पकड़ कर सही नहीं किया इस काम में बहुत ज्यादा जोखिम है अगर किसी सांप ने हमें डस लिया तो हमारा मरना तह है तू डर्मत यार कुछ नहीं होगा मेरे पास एक तरकीब है आज रात को हम जंगल चलेंगे सांपों को पकड़ने के लिए तुम तयार रहना फिर रात होने पर वे दोनों जंगल की ओर सांपों की तलाश में चल देते हैं थोड़ी दूर चलने पर उन्हें कुछ सांप दिखाई देते हैं तो देखो मुन्ना वहां लकडी की मदद से सांप को उठाते हैं और एक बाल्टी में कैद कर लेते हैं फिर वे थोड़ी दूर जाते हैं और कुछ और सांपों को भी बाल्टी में कैद कर लेते हैं जगिरा भाई मुझे लगता है हमने सौ साप पकड़ लिये हैं ये बाल्टी भी पूरी भर गई है अब इस बाल्टी का क्या करें हम इन सांतों को अपने साथ गाउं नहीं ले जा सकते अगर किसी ने देख लिया तो सारी जिंदगी जेल में सड़ना पड़ेगा तुम सही कहत मेरे पास एक तरकीब है हम यहीं जंगल में एक गढणा खोद देते हैं और इन सांतों को अपने गाउं आ जाते हैं पिर पिछले दिन की तरह वह जंगल जाते हैं और बहुत सारे सांपों को पकड़ लेते हैं और उसी गड़े में कैट कर देते हैं इसी तरह एक हफ्ता बीच जाता है कुछ देर इंतजार करने पर उन्हें वह सेट आता हुआ दिखाई देता है वह सेट अपने साथ कुछ लोगों को भी लाता है मुन्ना और जगीरा मुझो उमीद है तुमने अपना काम बखुबी निभा दिया होगा हाँ सेट जी हमने तो अपना काम बखुबी कर दिया है अब आप जहर निकालने का काम करो और हमें हमारे पैसे दो फिर वे सब जंगल की ओर बढ़ने लगते हैं तभी अचानक से मौसम खराब हो जाता है बहुत तेज आंधी आने लगती है अरे चकीरा भाई ये तो बहुत बड़ा तूफान लगता है आज तक मैंने इतना बड़ा तूफान नहीं देखा मुझे लगता है हमें इस तूफान के बीच जंगल में नहीं जाना चाहिए नहीं नहीं हम और इंतिजार नहीं कर सकते हमें अभी जंगल जाना होगा तभी एक बहुत बड़ा बबंडर आता है और वह सारे सापों को गड़े में से उड़ाकर अपने साथ हवा में उठा लेता है और देखते ही देखते सापों को पूरे आकाश में बिखेर देता है तो सापों की बारिश शुरू हो गई देखते ही देखते सापों की बारिश होने लगती है हर जगा साप की साप किरने लगते है अरे अरे मर गया रे इस साप को मेरे गले से निकालो अरे मर गया रे अरे ये मुझे दस लेगा अरे भागो अपनी जान बचा के भागो ये सांप आज किसी को नहीं छोड़ेंगे अरे जगीरा भाई भागो भागो फिर वे सब भागने लगते हैं सब गाउवाले सापों की बारिश होती देख अपने अपनी घरों के अंदर खुश जाते हैं अरे मर गयरे ये सापों की बारिश कैसे होने लगी ये साप तो किसी को जिन्दा नहीं छोड़ेंगे फिर एक साप उस व्यापारी को डस लेता है अरे मर गयरे इस साप ने तो मुझे डस लिया अब मैं नहीं बचूगा अरे कोई तो मुझे बचाओ फिर कुछ गाओ वाले उन सापों को मारने लगते हैं अरे मारो इन सापों को नहीं तो ये किसी को जिन्दा नहीं छोड़ेंगे अरे ललन चाचा रुको रुको इन्हें मारो नहीं इसने थोड़ी देर पहले मेरी गाय को डसा था लेकिन उसे कुछ नहीं हुआ मुझे लगता है ये सारे साप जहरीले नहीं हैं हमें इन्हें मारना नहीं चाहिए अगर इसने मुझे काटा और मैं मर गया तो उसकी जिम्मेदारी कौन लेगा ठीक है अगर ऐसी बात है तो सबसे पहले मैं इस सांप को उठाता हूँ फिर वह बच्चा उस सांप को उठाता है और उसे जंगल ख्योड ले जाता है सब गाउंवालों की आखे फटी की फटी रह जाती है और वह बच्चा थोड़ी देर में सांप को पास में छोड़ कर आ जाता है उस बच्चे की हिम्मत को देख बाकी गाउंवालों में भी हिम्मत आ जाती है और वे सब लोग सांपों को मारना बंद कर देते हैं और उन्हें उठा कर वापस जंगल छोड़ कर आने लगते हैं कुछी देर में सारे सांप वापस अपनी जगर पर पहुँचने लगते हैं वहीं दूसरी तरफ उस सेट को भी एक सांप काट चुका होता है है सांप देवता करके अपना जहर वापस चूस लो मैं वादा करता हूँ आज के बाद किसी भी जानवर की तसकरी नहीं करूँगा मैं सारे खैर कानूनी काम छोड़ दूँगा बस बस अपना सारा जहर वापस चूस लो रे सेट जी रोना बन करो कुछ नहीं होगा तुमें ये सारे सांप जहरीले नहीं हैं इनके काटने से किसी को कोई नुकसान नहीं हुआ है आपको भी कुछ नहीं होगा अच्छा मुन्ना और जगीरा आज के बाद मैं कोई भी गैर कानूनी काम नहीं करूँगा तुम ये सब गलत काम छोड़ दो आप सही कहते हैं सेट जी अगर ये साप जहरीले होते तो ना जाने आज कितने लोगों की जान चली जाती मुझे भी लगता है आज से हमें मेहनत करके ही रूजी रूटी खमानी चाहिए ठीक है भाई अगर तुम आज के बाद कोई गलत काम नहीं करोगे तो मैं भी ये काम करना छोड़ देता हूँ हम इस सापों से दूरी बना कर रखनी चाहिए लिकिन उन्हें मारना नहीं चाहिए क्योंकि हर साप जहरीला नहीं होता ये कहानी कहीं ना कहीं अगर आपकी दिल को छुए तो प्लीज लाइक जरूर कीजेगा Humanity should be our race Love should be our religion Thanks for watching